नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं Aadesh Puri. कोई भी दूसरा राज्य रोजगार को लेकर अगर कोई नियम बनाता है तो सबसे ज़्यादा चर्चा उस राज्य में होने के बाद दूसरा ऐसा राज्य है जहां पर सबसे ज़्यादा चर्चा होती है, वो है बिहार। आपको बताएं कि कुछ दिन पहले, कुछ महीने पहले Jharkhand सरकार ने प्राइवेट सेक्टर में स्थानीयता को बल दिया था और उससे संबंधित एक बिल विधानसभा में रखा था। वही चीज़ अब Haryana में भी हुआ है। आपको बता दें कि दोनों का लगभग सेम है मामला। Haryana सरकार ने यह फैसला लिया है कि जितने भी प्राइवेट सेक्टर में नौकरियां हैं उसमें तीस हज़ार तक की सैलरी पर पचहत्तर प्रतिशत जो सीटें जो हैं उनमें स्थानीय यानी Haryana के युवाओं को मौका दिया जाएगा। और ऐसा ही बिल Jharkhand विधानसभा में रखा गया है, हालांकि वो प्रवर समिति के पास अभी है। वहाँ भी ऐसे नियम बनाए गए कि जो भी प्राइवेट सेक्टर में नौकरी है जिसमें 10 से अधिक एम्प्लॉय काम करते हैं, Haryana में भी ये नियम है, 10 से अधिक एम्प्लॉय काम करते हैं तो उसमें 75 परसेंट सीटें जो हैं वहाँ उस राज्य के स्थानीय युवकों के लिए होगा। आज दैनिक भास्कर पेपर में और सभी पेपर में हेडलाइन दिया हुआ है कि Haryana के फैसले से बिहारी युवाओं को झटका। और आपको बताएं कि ऐसा ही जब कानून की चर्चा Jharkhand में चल रही थी तो भी इसका हेडलाइन बना था कि बिहार के युवाओं को झटका। आखिर बिहार के युवाओं को ही क्यों झटका लगता है? इसका कारण भी है क्योंकि बिहार में रोजगार की बहुत ज़्यादा कमी है। इसके और भी कारण है कि बिहार में जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, जो प्रति वर्ग किलोमीटर लोगों का जो दबाव है वो भी सबसे ज़्यादा है देश में। और यहाँ पर जो कहें जो जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो नौकरी देने के लिए जो माहौल होना चाहिए वो बहुत ही कम है। और यही कारण है कि हर एक घर से बिहार में एक लोग दूसरे राज्य में रहते हैं, कहे तो पलायन का शिकार है ये राज्य, जिसमें युवा से लेकर जो अधिक उम्र वाले हैं वो भी जाते हैं दूसरे राज्यों में, जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, सभी तरह की नौकरी करते हैं, आईएएस आईपीएस से लेकर रिक्शा चलाने वाले तक भी हैं। आपको बताएं कि Haryana में जो अभी तक जो विभिन्न माध्यमों से जो सूचनाएं मिल रही हैं, चार से पाँच लाख बिहारी वहाँ काम करते हैं और एक बहुत बड़ी संख्या है जो वहाँ के प्राइवेट सेक्टर में भी काम करती है। तो ऐसे में ये कानून आने से वो लोग बेरोजगार हो जाएंगे।
और आपको पता होगा कि Haryana जो है कितना डेवलप स्टेट है। वहाँ पर गुड़गांव, फरीदाबाद, अब तो रोहतक, ये सब ऐसे इलाके हैं जो कि वहाँ पर मल्टीनेशनल कंपनीज़ के ऑफिस हैं, बहुत बड़े बड़े फर्म हैं वहाँ पे, कर कल कारखाने हैं। फरीदाबाद पूरा कारखानों का ही शहर है। वहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में प्राइवेट सेक्टर में बिहारी जॉब करते हैं। ऐसे में उनका पत्ता साफ हो सकता है, वहाँ से उनको नौकरी नहीं दी जा सकती है, उनको नौकरी से बाहर निकाला जा सकता है। क्योंकि आपको बताएं कि इसका उल्लंघन करने पर कंपनियों पर भी बहुत कड़ा कानून बनाया गया है। जिला स्तर से लेकर राज्य स्तर तक जो एजेंसी है उसको स्थापित किया जाएगा जो कि इसकी जांच करेगी। या फिर वैसे युवा जिनको लगता है कि उनके अधिकारों की हकमारी की जा रही है तो वो उस एजेंसी में शिकायत करेंगे और उसकी जांच होगा और जांच होने के बाद कार्रवाई भी होगा। तो ऐसे में इस कानून के खिलाफ कोई भी वहाँ की कंपनी नहीं जा सकती है। तो पत्ता किसका साफ होगा? पत्ता साफ होगा बिहारी युवाओं का ही। आपको बताएं कि बिहार से सटा हुआ स्टेट पहले एक में ही थे Jharkhand. Jharkhand में आपको पता होगा कि Jharkhand के जो चार पांच शहर हैं वो बहुत बड़े औद्योगिक केंद्र हैं। जमशेदपुर, बोकारो, धनबाद, फिर से आपको रांची, ये सब जो इलाके हैं यहाँ पर देश विदेश से लोग आके काम करते हैं और बहुत बड़ी संख्या है बिहारियों की। आ, कहा तो जा ये जाता है कि बोकारो, धनबाद और जमशेदपुर और रांची, ये चार शहर जो हैं वो बिहारी ही चलाएं। अब अलग बात है कि 2000 में अलग हो गया बिहार Jharkhand, तो वो लोग वहाँ बस गए, लेकिन अभी भी वहाँ पर स्थानीयता का मुद्दा जो है हेमंत सोरेन सरकार उठा रही है। और हिंदी भाषियों के लिए उनका कैसा व्यवहार है ये आप भी जानते हैं, जो कि उनके हिंदी को लेकर, भोजपुरी और मगही को लेकर उनके बयान से साबित हो चुका है। तो समझिए तो Jharkhand भी हमको टाटा बाय बाय कर दिया कि मेरे यहाँ भाई बिहारियों के लिए रोजगार नहीं है। Haryana दिल्ली से सटा हुआ इलाका और Haryana ही सबसे ज़्यादा डेवलप कर रहा है, वहाँ भी स्थानीयता का आ गया प्रावधान। राजस्थान भी बना चुका है, आंध्र प्रदेश भी बना चुका है। तो बिहारी जो हैं, जिनको बिहार में नौकरी नहीं मिलती है और इस कारण से वो दूसरे राज्यों की तरफ रुख करते हैं, वो भी अब धीरे धीरे अपने दरवाजे बंद करते जा रहे हैं। सरकारी नौकरियों में तो बहुत पहले से बंद हो चुका है, अब प्राइवेट सेक्टर में भी बंद होगा। इसके बाद से हो सकता है कि वहाँ जो दिहाड़ी करने वाले हैं उनके लिए भी नियम बने कि आपको इसमें भी 75 या 80 परसेंट जो है वो वहाँ के ही मजदूर श्रमिक काम कर सकते हैं। तो ले देकर ये है कि सभी राज्य अपने राज्य के युवाओं को नौकरी सुनिश्चित कराने के लिए नियम बना रहा है। ऐसा नहीं है कि Haryana ये गलत कर रहा है या Jharkhand गलत कर रहा है, क्योंकि बिहार देश के हर एक राज्य जो हैं वो बेरोजगारी की समस्या से जूझ रहे हैं और उसको अपने राज्य के युवाओं को ज़्यादा उनके लिए रोजगार के अवसर जो उपलब्ध कराने के लिए वो ऐसा नियम बना रहे हैं।
क्योंकि बिहार से एक बहुत बड़ी संख्या है लाखों करोड़ों में जो कि दूसरे दूसरे राज्यों में गई हुई है और वहाँ पर अपनी योग्यता के बल पर नौकरियों पर वो आ, काम कर रहे हैं और अच्छा उसका फल भी दे रहे हैं, फ़ायदा भी हो रहा है। लेकिन जैसा आपने महाराष्ट्र में देखा कि वहाँ भी बिहारियों को बाहर करने का आंदोलन चला, काफ़ी हिंसक भी हो गया था वो बाद में, और अन्य राज्य जो हैं वो कानून के द्वारा ये नियम बना रहे हैं। तो ऐसे में आखिर बिहारियों का क्या होगा? दोषी कौन है? दोषी Haryana गवर्नमेंट या Jharkhand गवर्नमेंट नहीं है, दोषी बिहार गवर्नमेंट है कि बिहार गवर्नमेंट ने वैसे अवसर नहीं तलाशे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब भी बिहार में आते हैं, बिहार की पानी और जवानी की बात करते हैं, वो उनका इंडिकेशन ह्यूमन रिसोर्स के तरफ रखता है, रहता है, एक जवान युवा पीढ़ी के तरफ रहता है कि आप इनसे क्या-क्या नहीं करवा सकते हैं। बावजूद इसके बिहार में रोज़गार जो है वो कोई मुद्दा ही नहीं है। 2020 के चुनाव में यह मुद्दा बना, उसके बाद सभी भूल गए, उसके बाद ये आंकड़ों का खेल रह गया, 19 लाख, 10 लाख, इतना लाख, उतना लाख। लेकिन ज़मीनी हकीकत अगर हम देखें तो यहाँ कुछ नहीं हुआ। सरकारी नौकरी यहाँ की आयोग समय पर नहीं दे पाती है, पारदर्शी तरीके से नहीं दे पाती है। हमेशा हम चीख चीख के कहते हैं, हमेशा हमारा खबर रहता है बीएसएससी साढ़े सात ही लगा हुआ है, साढ़े सात साल हो गया इस कर्मचारी लेवल के परीक्षा का अभी तक पूरा नहीं हुआ। और बीएसएससी का लगभग आधा दर्जन ऐसा परीक्षा है जो कि पाँच छः साल से चल रहा है, अभी तक वो पूरा नहीं हुआ है और उसकी कुछ संभावना भी हम मुझे नहीं दिखाई दे रही है। बिहार लोक सेवा आयोग तीन तीन साल में एक वैकेंसी पूरा करती है। बहुत सारे BTSC Bihar technical service commission, उसके ऐसे ऐसे मामले हैं जो कि दस दस साल पुराने लटके हुए हैं। होमगार्ड की बारह हज़ार के आसपास बहाली होने वाली थी, वो दस सालों से लटका हुआ है। तो सरकारी सेक्टर ही अब फेल है यहाँ पर, तो प्राइवेट का कौन पूछने जाता है। कभी यहाँ पर अवसर तलाशने का कोई जो है वो आंदोलन नहीं चला कि बिहार में हम ह्यूमन रिसोर्स का एक बहुत बड़ा सेंटर बना सकते हैं, बीपीओ स्थापित कर सकते हैं, मल्टीनेशनल कंपनी के ऑफिस स्थापित कर सकते हैं, या तरह तरह के अवसर जो है वो बस लेखों में, भाषणों में बन के रहता है कि बिहार में जो है जब भी बात होगा तो फ्रूट प्रोसेसिंग उद्योग का बात हो जाएगा, मखाना उद्योग का बात हो जाएगा, भागलपुर के सिल्क उद्योग का बात हो जाएगा। ये सारे बातें ही रहती हैं, ज़मीन पर कुछ नहीं उतरता है। और यही कारण होता है कि यहाँ के युवाओं को राज्य छोड़कर दूसरे राज्यों में नौकरी के लिए, जीने के लिए जाना पड़ता है और वहाँ भी अब धीरे धीरे दरवाजे बंद हो रहे हैं। तो ज़रूरत है आत्मनिर्भर बनने की, क्योंकि अब आपने केंद्र से विशेष राज्य का दर्जा भी मांगा, वो भी नहीं मिल रहा है आपको। कितने सालों से चल रहा है, वो भी नहीं मिल रहा आपको।
दूसरे राज्य आपके लिए दरवाजे बनते बंद करते जा रहे हैं। दूसरे राज्यों में बिहारियों को एक दूसरे दृष्टि से देखा जाता है, ये देखा जाता है कि ये हमारे हक खाने के लिए आए हैं। काफ़ी वहाँ पर जो है अपमान भी सहना पड़ता है, अपमान की घूंट भी पीना पड़ना पड़ता है वहाँ पर बिहारियों को। तो अब ज़रूरत है कि बिहार को ही हम वैसा आत्मनिर्भर बनाएं जहाँ पर एक जो बड़ी युवा पीढ़ी है उनको नौकरी मिल सके और बिहार फिर से एक केंद्र बन सके, देश को राह दिखाने वाला, देश को नया गति देने वाला। क्योंकि यहाँ का जो युवा पीढ़ी है काफ़ी कर्मठ है, काफ़ी जुझारू है, योग्य है, समझदार है और काफ़ी मेधावी भी है। तो ये Haryana का जो ये आया, इसे पढ़कर भले ही अभी झटका लगा, लेकिन ये सीख देने वाला है कि आपको अब आत्मनिर्भर बने बिना कोई इसका उपाय नहीं है। हो सकता है इसके बाद उत्तर प्रदेश बनाए, मध्य प्रदेश बनाए, छत्तीसगढ़ बनाए, वेस्ट बंगाल बना दे। तो बिहारियों को ज़रूरत है और यहाँ की सरकार को ज़रूरत है कि ये आपसी जो तूतू मैमे है इनको छोड़कर बिहार के युवाओं के बेहतर भविष्य के लिए काम किया जाए और वो कागजी ना हो, ज़मीन पर दिखाई दे, जिसका फ़ायदा लोग को नज़र आए और बिहार का मॉडल जो है वो आकर्षित करे दूसरे राज्यों को। ये भी एक मॉडल होता है जहाँ पर रोजगार के नए नए अवसर तलाशे जा रहे हैं, नए नए रोजगार पैदा किए जा रहे हैं, न कि कानून बना के संरक्षित किया जा रहा है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।